गुरुगाओं जैसी दुखद घटना इंदौर में ना हो और उसके लिए वो पूरा अमला ठाने छोड़के रोडों पे लगा दें या स्कूलों की सुरुशा में लगा दें तो यह बात जो हो बिमानी बात हो भी क्योंकि उनके पास भी अमले की कमी है तो हमें तकनीक का इस्तमाल करना पड़ेगा और जागरुक इंदौर उसका एक सर्टी को धारन है बात सिर्फ कैमरा लगाने की नहीं है बसों में उस कैमरा लगाने के बाद में यदि बस की स्पीड बढ़ती है तो आटोमेटिकली ऐसे म इस प्रशान के पास में आना चाहिए कि आज इंदौर जले में इस नंबर की बस के द्वारा इस समय पे 40 से उपर गती में बस चलाई गई इसलिए उसका चलान आटोमेटिकली उसके सामने आए जिसको जर्फ फस्ताक्शरित करे तो उसकी लाइफ आसान हो जाएगी और यह यह बात स्कूल के प्रिंस्पत तक पहुँचे यह बात स्कूल के ओनर जो उन तक पहुँचे यह बात कलेटर काले तक पहुँचे यह बात सबसे इंपोर्टन्ट आप तक पहुँचे बच्चे के मवाब तक पहुँचे यह जागर के नौर है इसमें जिम्मेदारी स्कूल तुमंदन की ही है, सिर्फ उनको आसानी के लिए एक सौफ्टर लगाने की बात है, जो भी वो सुम्म ही चलाएंगे, लेकिन पसाशन को और पुलिस को और सिक्षा विभाग को इसका पूरा पूरी इनफर्मिशन रियल टैम में मिलती रहेगी, इनफेक्ट बच्चों के मातापता को भी मिलती रहे